Team Aarohan आज आपके सामने लेकर आई है United Nations के ऊपर, संयुक्त राष्ट्र संघ के ऊपर Top 15 questions. इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी को मेरा नमस्कार और स्वागत है आप सबका Aarohan में। United Nations, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ये टॉपिक कितना इंपॉर्टेंट है, इस टॉपिक से ऑलमोस्ट सारे रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशंस में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, चाहे वो railway का एग्जाम हो, चाहे SSC का कोई सा भी एग्जाम हो, चाहे आप BANK की भी कोई सा भी एग्जाम दे रहे हो, इवन स्टेट पीएससी में भी, इवन UPSC में भी, हर जगह पे इनके questions पूछे जाते हैं। तो ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए बिना समय गवाए शुरू करते हैं हमारे Top 15 questions. तो हमारे पास सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 1 है, संयुक्त राष्ट्र संघ आधिकारिक तौर पे अस्तित्व में कब आया, मतलब कब बनाया गया, आधिकारिक तौर पे इसका जो एग्जिस्टेंस है वो कब आया। हमारे पास ऑप्शंस है, ऑप्शन ए 25 अक्टूबर 1942, 24 अक्टूबर 1942, 25 अक्टूबर 1945 और 24 अक्टूबर 1945। तो इसका आंसर है हमारे पास डी, 24 अक्टूबर 1945। ये ऑप्शन है जिस दिन इस डेट पे संयुक्त राष्ट्र संघ आधिकारिक तौर पे अस्तित्व में आया, 24 अक्टूबर 1945। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 2 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ है? ऑप्शंस दिए हुए हैं, हेडक्वार्टर्स पूछ रहे हैं आपसे। ऑप्शंस दिए हुए हैं A Paris, B London, C New York या फिर डी हेग। तो इसका आंसर है ऑप्शन सी न्यूयॉर्क। ये आंसर है, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय जो है वो न्यूयॉर्क में स्टेब्लिश्ड है, न्यूयॉर्क में इसका मुख्यालय है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारे पास है क्वेश्चन नंबर 3, संयुक्त राष्ट्र संघ ने कितनी भाषाओं को मान्यता दी है? संयुक्त राष्ट्र संघ ने कितनी भाषाओं को मान्यता दी है? समझ गए क्वेश्चन। ऑप्शंस है हमारे पास 4, 5, 6 और 7। तो इसका आंसर होगा आंसर सी, 6 भाषाएं। 6 भाषाओं को मान्यता दी है संयुक्त राष्ट्र संघ ने। ठीक है, चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 4 पे। क्वेश्चन नंबर 4 है, संयुक्त राष्ट्र संघ के कितने प्रमुख अंग हैं? ऑप्शंस हैं हमारे पास 4, 5, 6 और 7। तो इसका आंसर है आंसर सी 6। हमारे पास संयुक्त राष्ट्र संघ में 6 प्रमुख अंग हैं। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 5 पे।
क्वेश्चन नंबर फाइव पूछ रहा है हमसे, संयुक्त राष्ट्र संघ नाम किसने दिया? ये जो नाम इस ऑर्गेनाइजेशन का रखा हुआ है संयुक्त राष्ट्र संघ, ये नाम दिया किसने है? हमारे पास ऑप्शन दिए हुए हैं, option A Trygve Lie, option B U Thant, option C Franklin D Roosevelt and option D है जॉन एलिसन। तो इनमें से वो कौन थे जिन्होंने नाम दिया था इस ऑर्गेनाइजेशन का संयुक्त राष्ट्र संघ या फिर United Nations? तो वो हैं मिस्टर फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट। इन्होंने ही संयुक्त राष्ट्र संघ नाम दिया था। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छह पे। क्वेश्चन नंबर छह पूछता है संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम महासचिव कौन थे? ऑप्शंस में फिर दिया हुआ है हमारे पास Franklin D Roosevelt, option B है ट्रिगवे ली, ऑप्शन सी है Kofi Annan and option D है बान की मून। तो हमारे पास ऑप्शन है ए बी सी डी, उनमें से सही जवाब है ऑप्शन बी ट्रिगवे ली। ट्रिगवे ली है वो हमारे सबसे पहले संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम महासचिव थे, वो थे ट्रिगवे ली। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, संयुक्त राष्ट्र संघ महासभा की पहली बैठक कब हुई? पहली बैठक पूछ रहा है, उसकी डेट पूछ रहा है हमसे। ऑप्शन दिया हुआ है टेंथ जनवरी 1946, इलेवेंथ जनवरी 1946, ट्वेल्थ जनवरी 1946, थर्टींथ जनवरी 1946। तो इसका आंसर है, जो पहली मीटिंग हुई थी, पहली बैठक हुई थी, वो हुई थी ऑप्शन ए 10 जनवरी 1946। इस डेट पे, इस डेट पे सबसे पहली बैठक हुई थी संयुक्त राष्ट्र संघ की, जो महासभा थी उसकी पहली बैठक हुई थी 10 जनवरी 1946 को। क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ में पूछा जा रहा है संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय किस द्वीप पर बना है? संयुक्त राष्ट्र संघ का जो हेडक्वार्टर्स है वो कौन सी द्वीप पर बना है ये पूछ रहा है। ऑप्शन दिया हुआ है किंगमन द्वीप, ऑप्शन बी है चतुलाई द्वीप, ऑप्शन सी है स्वानीस द्वीप और ऑप्शन डी है मैनहट्टन द्वीप। तो इसका आंसर है ऑप्शन डी मैनहट्टन द्वीप। मैनहट्टन न्यूयॉर्क ही का हिस्सा है, एक अलग सेपरेट आइलैंड है, तो यहां पर बना हुआ है संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ? तो वो है मैनहट्टन। चलिए देखते हैं question number nine. Question number nine में पूछा जा रहा है मैनहट्टन द्वीप पर बने संयुक्त राष्ट्र संघ मुख्यालय में कितने मंजिल हैं। अभी हमने देखा था कि वो कौन से द्वीप पर बना है हेडक्वार्टर्स, वो पूछा था, तो उसका आंसर पता चल गया हमको मैनहट्टन द्वीप। अब वो हमसे पूछ रहा है कि जो बिल्डिंग है United Nations का जो हेडक्वार्टर्स की बिल्डिंग बनी हुई है मैनहट्टन पे, वो कितने फ्लोर की है। ऑप्शंस दिया हुआ है thirty five, thirty seven, thirty nine और 41। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी क्या जवाब है इसका? Option C 39 floor. 39 floor बने हुए हैं कहाँ पर? संयुक्त राष्ट्र संघ के मुख्यालय में 39 फ्लोर हैं। तो हमारे पास जो आंसर होगा वो है ऑप्शन सी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 10 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 10 पूछ रहा है संयुक्त राष्ट्र संघ के संस्थापक देशों की संख्या थी, मतलब कितनी संख्या थी जब इसको स्टैब्लिश किया गया तब कितने मेंबर थे संयुक्त राष्ट्र संघ में? ये है हमारा क्वेश्चन नंबर 10। ऑप्शंस देखते हैं। सबसे पहले ऑप्शंस पूछा जा रहा है, option A 50, option B 51, option C 52 और ऑप्शन डी 53। तो इसका आंसर है ऑप्शन बी, मतलब 51 कंट्रीज। तो संयुक्त राष्ट्र संघ के संस्थापक सदस्य देशों की संख्या थी कितनी? वो थी 51। क्वेश्चन नंबर 11 में हमसे पूछा जा रहा है वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र संघ में कितने सदस्य हैं। ऑप्शन दिए हुए हैं 191, 193, 195 और 197। क्या पूछ रहा है हमसे कि कितने मेंबर हैं अभी की डेट में, वर्तमान में, वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र संघ में कितने सदस्य हैं। सदस्य पूछ रहा है मतलब कितनी मेंबर है, कितने कंट्रीज अभी United Nations के मेंबर हैं। तो इसका जवाब है 193, option B. Option B is the correct answer. चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 में पूछा जा रहा है संयुक्त राष्ट्र संघ का ध्वज कब स्वीकारा गया? संयुक्त राष्ट्र मतलब United Nations का जो फ्लैग है उसको कब एक्सेप्ट किया गया? तो इसके ऑप्शंस देखते हैं। ऑप्शंस में दिया हुआ है ट्वेंटियथ अक्टूबर 1947, ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर 1947, ट्वेंटी सेकेंड अक्टूबर 1947 या फिर ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर 1947। तो हमारे पास जो आंसर आ रहा है इसका वो है आंसर 20 अक्टूबर 1947। ऑप्शन ए 20 अक्टूबर 1947 को संयुक्त राष्ट्र संघ का जो फ्लैग है, जो ध्वज, ध्वज है, उसको स्वीकारा गया। कब स्वीकारा गया? 20 अक्टूबर 1947। क्वेश्चन नंबर 13, क्वेश्चन नंबर 13 इसमें बोल रहा है संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा मान्यता प्राप्त भाषा कौन सी नहीं है। ठीक है, लैंग्वेज कौन सी है जो कि संयुक्त राष्ट्र संघ से मान्यता प्राप्त नहीं है। इसमें ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन है हमारे पास option A French, option B Spanish, option C अरबी और ऑप्शन डी जापानीज। तो इनमें से कौन सी भाषा है जिसको मान्यता नहीं है संयुक्त राष्ट्र संघ की? तो हमारे पास आंसर है इसका answer option D Japanese. Japanese language जो है उसको संयुक्त राष्ट्र संघ से मान्यता नहीं मिली हुई है। ठीक है, कौन सी भाषा है जो मान्यता प्राप्त नहीं है? तो वो है जापानीज लैंग्वेज। जापानीज भाषा को संयुक्त राष्ट्र संघ से मान्यता नहीं मिली हुई है। चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन बोलता है संयुक्त राष्ट्र संघ की कार्यकारी भाषाएं हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ की, United Nations की कार्यकारी भाषाएं कौन कौन सी है? ऑप्शंस दिया हुआ है हमारे पास। ऑप्शंस है अरबी और अंग्रेजी, ऑप्शन बी है फ्रेंच और अंग्रेजी, ऑप्शन सी है चीनी और अंग्रेजी, एंड ऑप्शन डी है रशियन और अंग्रेजी, रूसी और अंग्रेजी। ठीक है, अरबी and English, French and English, Chinese and English, Russian and English. तो इनमें से कौन सी भाषा है जो संयुक्त राष्ट्र संघ की कार्यकारी भाषा है, वर्किंग लैंग्वेज जो है? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी। ऑप्शन बी मतलब फ्रेंच और इंग्लिश, ये दोनों लैंग्वेज जो है वो संयुक्त राष्ट्र संघ की कार्यकारी भाषाएं हैं। कौन कौन सी है? फ्रेंच एंड इंग्लिश। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह पूछता है हमसे, संयुक्त राष्ट्र संघ के निर्माण में संयुक्त राष्ट्र संघ के चार्टर पर इतने देशों ने हस्ताक्षर किए। मतलब संयुक्त राष्ट्र संघ का जब एस्टेब्लिशमेंट हुआ, जब बनाया गया उसको, तब संयुक्त राष्ट्र संघ के चार्टर में इनमें से जो नंबर्स दिए हुए हैं उनमें से कितने देशों ने सिग्नेचर्स किए थे। हमारे पास ऑप्शंस दिया हुआ है। ऑप्शन ए कहता है fifty, option B fifty one, option C fifty two and option D says fifty three. तो इसका आंसर है, कितने देशों ने साइन किया था, नंबर ऑफ कंट्रीज पूछा है वो, तो इसका आंसर है ऑप्शन ए। ऑप्शन ए मतलब फिफ्टी कंट्रीज। फिफ्टी कंट्रीज ने United Nations के चार्टर पर सिग्नेचर किया था जब United Nations को बनाया गया था, उस समय फिफ्टी कंट्रीज ने United Nations के चार्टर पे सिग्नेचर किया था। ठीक है, तो ये थे हमारे पंद्रह क्वेश्चन United Nations के ऊपर, टॉप फिफ्टीन क्वेश्चन। हमारे पास और भी इस टॉपिक को कवर करने के लिए questions हैं। बहुत जल्द ही हम इसका सेकंड पार्ट लेकर आएंगे जिसमें आपके पास और भी questions होंगे। आप United Nations के ऊपर बनी हुई सीरीज को पूरा देख लेंगे तो आपको कुछ भी एक्स्ट्रा और पढ़ने की ज़रूरत नहीं है United Nations के ऊपर। आपको सारी जानकारी, सारी डिटेल्स यहीं पर इसी वीडियो में मिल जाएगी। हमारी जो सीरीज है United Nations के ऊपर, ये उसका Part 1 है, Part 2 आप ज़रूर देखिए। आई होप आज का हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। प्लीज़ कमेंट सेक्शन पे बताएं आप हमारे इस वीडियो के बारे में क्या सोचते हैं, और अगर आपके कोई सवाल है तो उनको भी ज़रूर लिखें। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो please consider subscribing. Thank you for watching. Hope to see you in our next video. Till then take care guys.